Hello दोस्तों, आज के वीडियो में March 2024 के Monthly Current Affairs को डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में टोटल 175 क्वेश्चंस को डिस्कस किया जाएगा। तो शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, what is the rank of India in World Happiness Report 2024? तो वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2024 में इंडिया की रैंक है ऑप्शन बी 126। तो वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2024 इसको पब्लिश किया गया था United Nations Sustainable Development Solution Network के द्वारा। इसमें इंडिया की रैंक 126 है। टॉप कंट्रीज़ की बात करें तो टॉप करा है फिनलैंड, सेकंड में डेनमार्क एंड थर्ड में है आइसलैंड एंड लास्ट में है अफगानिस्तान। तो इसमें कंट्रीज़ को रैंकिंग दी जाती है on the basis of factors जैसे कि GDP per capita, social support, personal freedom, corruption या फिर हेल्दी लाइफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which film won the best film award at Oscar 2024? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी ओपनहाइमर। तो ninety six edition of Academy Awards या फिर ऑस्कर अवार्ड 2024, इसमें विनर्स की बात करें तो बेस्ट एक्टर का अवार्ड जीता है सिलियन मुर्फी ओपनहाइमर के लिए। बेस्ट फिल्म का अवार्ड जीता है Oppenheimer. Best actress Emma Stone for Poor Things. Best director Christopher Nolan for Oppenheimer. Next question है, who won the title of Miss World 2024? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी क्रिस्टीना सिस्कोवा। ठीक है, तो मिस वर्ल्ड 2024 ये इवेंट मुंबई में हुआ था, इंडिया ने इसको होस्ट करा था। इसमें टाइटल जीता है क्रिस्टीना सिस्कोवा ने, जो कि चेक रिपब्लिक कंट्री से बिलोंग करती है। एंड रनर अप रहा था यास्मीना जैतून, जो कि लेबनान से हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which team won the title of seventy seventh two thousand twenty three twenty four Santosh Trophy? तो संतोष ट्रॉफी ये फुटबॉल से रिलेटेड है। तो 2023-24 का जो ट्रॉफी है इसका टाइटल जीता है ऑप्शन सी सर्विस ने। तो ये एक फुटबॉल टूर्नामेंट है और ये अरुणाचल प्रदेश स्टेट में हुआ था। विनर की बात करें तो चैंपियन रहा है सर्विस एंड रनर अप रहा था गोवा। बेस्ट प्लेयर का अवार्ड जीता है Sameer Murmu and best goalkeeper का अवार्ड जीता है सैयद बिन अब्दुल कादिर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country became the thirty second member of NATO? NATO ये दुनिया का लार्जेस्ट मिलिट्री अलायंस है और इसका thirty second and latest member बना है ऑप्शन सी स्वीडन। तो नाटो का फुल फॉर्म होता है नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। ये दुनिया का लार्जेस्ट मिलिट्री अलायंस है। इसका फॉर्मेशन हुआ था 1949 में। हेडक्वार्टर है ब्रुसेल्स बेल्जियम में। टोटल मेंबर है 32। थर्टी फर्स्ट मेंबर था इसका Finland and thirty second Sweden.
आपको स्वीडन यहाँ पे मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which team has won Ranji Trophy 2024 title. तो रणजी ट्रॉफी 2024 का टाइटल किस टीम ने जीता है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए मुंबई। तो मुंबई ने इस टाइटल को जीता है रणजी ट्रॉफी का 2024 में। रनर अप रहा था Vidarbha, player of the series रहा था तनुष कोटियन जो कि मुंबई से हैं। एंड रणजी, रणजी ट्रॉफी ये क्रिकेट टूर्नामेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the rank of India in gender inequality index 2022? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी 108। तो जेंडर इनइक्वलिटी इंडेक्स 2022 इसको रिलीज़ किया गया था यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा, ठीक है, in their human development report 2023 and 24। तो ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट 2023-24 जो यूएनडीपी के द्वारा पब्लिश किया जाता है, इसमें जेंडर इनइक्वलिटी इंडेक्स में इंडिया की रैंक 108 है out of 193 countries. Top countries की बात करें तो फर्स्ट में है डेनमार्क एंड सेकंड में है नॉर्वे। क्वेश्चन है recently PM Modi announced how many astronauts for Gaganyaan mission. तो पीएम मोदी ने हाल ही में गगनयान मिशन के लिए कितने अंतरिक्ष यात्री की घोषणा की है? तो आंसर होगा ऑप्शन ए 4। तो गगनयान मिशन ये इंडिया का पहला ह्यूमन स्पेस मिशन है जिसको लॉन्च किया जाएगा 2025 में बाय इसरो। इसमें इंडिया 4 मेल एस्ट्रोनॉट को भेजेंगे, प्लस में एक फीमेल रोबोट को भेजा जाएगा जिसका नाम है व्योम मित्रा। तो इसमें फोर एस्ट्रोनॉट्स का नाम याद रखेंगे, कौन-कौन से हैं अंतरिक्ष यात्री जो कि गगनयान मिशन के लिए जाएंगे। तो पहला है पी बालाकृष्णन नायर, दूसरा है अजीत कृष्णन, तीसरा है अंगद प्रताप एंड चौथा है एस शुक्ला। नेक्स्ट क्वेश्चन है who developed India second private rocket. तो भारत का सेकेंड प्राइवेट रॉकेट किसने डेवलप करा है? तो आंसर होगा option A Agnikul Cosmos company ने। अगर पहला की बात करें फर्स्ट प्राइवेट रॉकेट की, तो इसका नाम है विक्रम एस, जिसको डेवलप करा है स्काईरूट एरोस्पेस ने। तो अग्निबान ये सेकेंड प्राइवेटली डेवलप्ड रॉकेट है जिसको डेवलप करा है अग्निकुल कॉस्मोस ने, जो कि बेस्ड है चेन्नई तमिलनाडु में। अगर बात करें इंडिया की पहली प्राइवेटली डेवलप्ड रॉकेट की, तो इसका नाम है विक्रम एस, जिसको डेवलप करा है स्काईरूट एरोस्पेस ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है who has been honoured with the Saraswati Samman 2023। तो 2023 के लिए सरस्वती सम्मान किन्हें दिया गया है? तो आंसर होगा option B, sorry Prabha Verma, option C सही हो जाएगा।
तो thirty third edition of Saraswati Samman 2023 ये एक लिटरेरी अवार्ड है जिसको के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा दी जाती है। विनर्स की बात करें तो 2023 के विनर है प्रभा वर्मा, जो कि एक मलयालम पोएट हैं एंड ऑथर हैं, और इनको रौद्र सत्विकम के लिए ये अवार्ड दिया गया है सरस्वती सम्मान 2023। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the rank of India in global human development index 2022? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए 134। तो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स 2024 में इंडिया की रैंक है 134 आउट ऑफ 193 कंट्रीज। तो ग्लोबल ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स 2022 इसको रिसेंटली रिलीज़ किया गया है by United Nations Development Programme के द्वारा, ठीक है। इसमें इंडिकेटर्स कौन कौन से आते हैं? Health, education, income, living condition. तो ये सारे इंडिकेटर्स के अकॉर्डिंग कंट्रीज़ को रैंकिंग दी जाती है। इसमें टॉप करा है स्विट्ज़रलैंड एंड सेकंड में है नॉर्वे। इंडिया की रैंक है 134 out of 193 countries. Next question है, who has been appointed as election commissioner of India recently? तो आंसर होगा option C both A and B, यानी कि ज्ञानेश कुमार एंड सुखबीर सिंह संधू को रिसेंटली नए दो इलेक्शन कमिश्नर चुने गए हैं। तो अगर बात करें चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तो यह हैं श्री राजीव कुमार एंड इनके अलावा दो इलेक्शन कमिश्नर होते हैं, इनका नाम है ज्ञानेश कुमार एंड दूसरा है सुखबीर सिंह संधू। यहाँ पे देख लेते हैं राजीव कुमार जो कि हमारे twenty fifth chief election commissioner है इंडिया के। अगर बात करें इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की तो आर्टिकल 324 में दिया गया है। इसकी कंपोजिशन की बात करें तो इसमें एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर होते हैं यानी कि मुख्य चुनाव आयुक्त होते हैं एंड इसके अलावा टू अदर इलेक्शन कमिश्नर होते हैं, ठीक है। इनका कार्यकाल छः साल का होता है या फिर एज ऑफ 65 ईयर्स। इनको अपॉइंट किया जाता है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा and first chief election commissioner थे इंडिया के सुकुमार सेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Nayab Singh Saini became the new chief minister of which state? तो नायब सिंह सैनी हाल ही में किस स्टेट के नए मुख्यमंत्री बने हैं? तो आंसर होगा ऑप्शन ए हरियाणा। तो आर्टिकल 153 टू 167 कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट 6 में स्टेट एग्जीक्यूटिव के बारे में दिया गया है, जिसमें governor, chief minister, council of minister and state advocate general आते हैं। आर्टिकल 163 1 में दिया गया है there shall be a council of minister with chief minister at the head, जो कि अपने गवर्नर को एड एंड एडवाइस करेंगे। एंड प्रेजेंट टाइम हरियाणा के गवर्नर है बंदारू दत्तात्रेय। क्वेश्चन है, in which year was the citizenship amendment act यानी कि C A A passed in India? तो आंसर होगा ऑप्शन सी 2019। अभी ये न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि मार्च 2024 से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा सी ए ए यानी कि सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट को इम्प्लीमेंट कर लिया गया है, ठीक है।
तो सी ए के बारे में डिटेल्स में जान लेते हैं। इसको पास किया गया था पार्लियामेंट में दिसंबर 2019 में। इसमें अमेंड किया गया सिटीजनशिप एक्ट ऑफ 1955 को and it provides a path to Indian citizenship for persecuted minority refugees from Pakistan, Afghanistan and Bangladesh. तो तीन कंट्रीज है हमारे पड़ोसी देश हैं, इन, इनसे जो भी परसिक्यूटेड माइनॉरिटीज़ हैं, रिफ्यूजीज़ हैं, उनको इंडियन सिटीजनशिप दी जाएगी अंडर सी ए ए। ठीक है, कौन कौन से रिलीजन्स इसमें शामिल है? तो हिंदूज हैं, सिख्स हैं, बुद्धिस्ट हैं, जैन हैं, पारसी हैं एंड क्रिश्चियन हैं। इसमें मुस्लिम इंक्लूडेड नहीं है। ठीक है, कट ऑफ डेट क्या है इसका? तो इसका कट ऑफ डेट है दिसंबर थर्टी फर्स्ट 2024 से पहले। एंड इसका फोकस है और इसका एम है to protect minorities facing religious persecuted in neighbouring countries. कहाँ कहाँ? तो पाकिस्तान, अफगानिस्तान एंड बांग्लादेश। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है Sela tunnel has been constructed in which of the following state? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी अरुणाचल प्रदेश। तो सेला टनल ये प्रोवाइड करता है all weather connectivity between Guwahati Assam to Tawang Arunachal Pradesh. इसको कंस्ट्रक्ट किया गया है बी आर ओ के द्वारा, यानी कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। इसका उद्घाटन करा है पीएम मोदी ने और इस प्रोजेक्ट का कॉस्ट है 825 करोड़। नेक्स्ट क्वेश्चन है recently central government launched Unnati scheme for the development of dash. तो आंसर होगा ऑप्शन बी इंडस्ट्रीज। तो इंडस्ट्रीज़ के डेवलपमेंट के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा उन्नति स्कीम को लॉन्च किया गया है। इसके बारे में जान लेते हो थोड़ा सा। तो उन्नति इसका फुल फॉर्म है उत्तर पूर्वा ट्रांसफॉर्मेटिव इंडस्ट्रियलाइजेशन स्कीम। इसको लॉन्च किया है यूनियन कैबिनेट ने, जिसको हेड किए थे हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने। इसको लॉन्च किया गया for development of industries and generation of employment in the state of north east region. तो याद रखेंगे ये नॉर्थ ईस्ट रीजन के लिए हैं और ये स्कीम आते हैं under ministry of commerce and industry के एंड इसके मिनिस्टर है present time Piyush Goyal. Total budget इसके लिए दिया गया है ten thousand thirty seven crore. Next question है recently who has launched Aditi scheme. तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए राजनाथ सिंह, जो कि हमारे प्रेजेंट टाइम डिफेंस मिनिस्टर हैं। तो अदिति स्कीम इसका फुल फॉर्म है acing development of innovative technologies with iDEX. इसको लॉन्च किया गया है डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह के द्वारा और इसका एम है to boost innovation in defence technology. इसके लिए टोटल बजट दिया गया है सेवन सेवन फिफ्टी करोड़। क्वेश्चन है who has launched international big cat alliance यानी कि आई बी सी ए।
तो हाल ही में इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस को लॉन्च करा है पीएम मोदी ने। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। तो इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस इसको रिसेंटली अप्रूवल दी है यूनियन कैबिनेट ने और इसकी हेडक्वार्टर होगी न्यू दिल्ली में, ठीक है। और इसका पर्पज़ है to conserve seven big cats. कौन कौन से सेवन बिग कैट्स हैं? तो टाइगर है, लायन है, leopard, snow leopard, cheetah, jaguar and puma. तो इन सेवन बिग कैट्स के कंजर्वेशन के लिए recently international big cat alliance को लॉन्च किया गया है एंड इसमें अभी तक सिक्सटीन कंट्रीज़ आईबीसीए को ज्वाइन करा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, world's first Vedic clock has been established in which of the following city? तो आंसर होगा ऑप्शन सी उज्जैन, मध्य प्रदेश में। तो वर्ल्ड्स फर्स्ट वैदिक क्लॉक, इसका नाम है विक्रमादित्य वैदिक क्लॉक। लोकेशन की बात करें तो ये उज्जैन मध्य प्रदेश में लोकेटेड है और इसको अनवील करा है पीएम मोदी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the rank of India in international intellectual property index 2024? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी 42। तो इंटरनेशनल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स 2024 यहाँ पे होगा, ठीक है। इसको रिलीज़ किया गया है यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स के द्वारा। टॉप कंट्रीज़ की बात करें तो इसमें टॉप करा यूएसए, सेकंड में यूके एंड थर्ड में फ्रांस। इंडिया की रैंक है 42। क्वेश्चन है, who has been appointed as the chairperson of Lokpal? तो आंसर होगा ऑप्शन बी अजय मनिकराव खनविलकर। तो ये इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट है, इनको याद रखेंगे। लोकपाल के चेयरपर्सन बने हैं अजय मनिकराव खनविलकर। तो लोकपाल ये एक एंटी करप्शन बॉडी है फॉर द सेंट्रल गवर्नमेंट. तो सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए जो एंटी करप्शन बॉडी है उसका नाम है लोकपाल। तो अगर बात करें हिस्ट्री की तो टू थाउजेंड, टू थाउजेंड इलेवन में अन्ना हजारे मूवमेंट को स्टार्ट किया गया था फॉर लोकपाल। 2014 में Lokpal and Lokayukta act of 2013 ये फोर्स में आया था एंड 2019 में फर्स्ट लोकपाल के चेयरमैन बने थे पिनाकी चंद्रा घोष। अगर बात करें लोकायुक्त की तो ये एंटी करप्शन बॉडी होता है for state government. Central government के लिए लोकपाल होता है एंड स्टेट गवर्नमेंट के एंटी करप्शन बॉडी का नाम होता है लोकायुक्त। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been appointed as UPSC director? तो यूपीएससी के डायरेक्टर अभी कौन बने हैं? तो आंसर होगा ऑप्शन डी हंसा मिश्रा। तो यूपीएससी यानी कि यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट 14 आर्टिकल 315 से लेकर 323 में यूपीएससी का जिक्र है, ठीक है। तो यूपीएससी के चेयरमैन एंड अदर मेंबर्स को अपॉइंट किया जाता है प्रेसिडेंट के द्वारा और इनका कार्यकाल यानी कि टर्म होता है सिक्स ईयर का या फिर age of sixty five years. Next question है, who has been awarded with the Abel prize 2024? तो आंसर होगा ऑप्शन बी माइकल तालाग्रांड।
तो एबल प्राइज़ 2024 ये एक मैथमेटिक्स अवार्ड होता है एंड 2024 के विनर है माइकल तलाग्रांट और ये अवार्ड दिया जाता है by the Norwegian Academy of Science and Letters. Next question है, when is Shaheed Diwas observed every year in India? तो हर साल भारत में शहीद दिवस कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा ऑप्शन सी 23 March को। तो क्यों 23 March को मनाते हैं? To remember the sacrifice of brave freedom fighter Bhagat Singh, Sukhdev Thapar and Shivram Rajguru. तो इन तीनों फ्रीडम फाइटर के सेक्रीफाइस को याद करने के लिए हर साल 23 March को शहीद दिवस मनाया जाता है, क्योंकि 23 March 1931 को भगत सिंह, सुखदेव एंड राजगुरु को ब्रिटिशर्स के द्वारा फांसी दी गई थी। कहाँ पे? तो लाहौर जेल में। किसके लिए दिया गया था? तो लाहौर कॉन्स्पिरेसी यानी कि लाहौर षड्यंत्र के लिए दिया गया था। एंड वहीं पे अगर बात करें 30 जनवरी को भी शहीद दिवस मनाया जाता है और इस दिन महात्मा गांधी जी का डेथ एनिवर्सरी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when is world tuberculosis day यानी कि टीबी डे ऑब्जर्व्ड? तो आंसर होगा ऑप्शन सी 24 March. तो टीबी ये एक बैक्टीरियल डिजीज़ है जो कि मेनली अफेक्ट करता है लंग्स यानी कि फेफड़े को। इंडिया का एम है to end TB by 2025। तो world TB D, TB day 24 March को मनाया जाता है क्योंकि 24 March 1882 को रॉबर्ट कोच ने एक बैक्टीरिया की खोज की थी जिसके कारण टीबी होता है। एंड 2024 में टीबी की थीम है, वर्ल्ड टीबी डे की थीम है yes we can end TB. Next question है, Simon Harris became youngest prime minister of each of the following country. तो आंसर होगा ऑप्शन डी आयरलैंड। तो आयरलैंड आपको मैप पर यहाँ पे मिल जाएगा एंड इसकी कैपिटल है डबलिन। यहाँ पे सेल्टिक सी एंड यहाँ पे है नॉर्थ सी और ये पूरा है यूनाइटेड किंगडम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, C P Radhakrishnan became the new governor of each of the following state. तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी तेलंगाना। तो तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर है present time Revanth Reddy and governor बने हैं रिसेंटली सी पी राधाकृष्णन जो कि एडिशनल चार्ज में है। तो यहाँ पे गवर्नर यानी कि राज्यपाल के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो राज्यपाल को यानी कि गवर्नर को अपॉइंट किया जाता है by president of India article 153 to 167 part 6 में। इसमें स्टेट एग्जीक्यूटिव के बारे में डील किया जाता है जिसमें governor, chief minister, council of minister and state advocate general के बारे में दिया गया है। आर्टिकल 153 में कहा गया है कि there shall be a governor for each state, यानी कि हर एक स्टेट के लिए एक गवर्नर होगा और ये दिया गया आर्टिकल 153 में। एंड आर्टिकल 154 में दिया गया है कि जो भी एग्जीक्यूटिव पावर है ये वेस्टेड होंगे गवर्नर के पास।
आर्टिकल 155 में गवर्नर के अपॉइंटमेंट से रिलेटेड हैं। 156 में इनका टर्म दिया गया है पाँच साल। 157 में क्वालिफिकेशन दिया गया है। 159 में ओथ एंड अफर्मेशन है बाय द गवर्नर एंड 161 में पार्डन यानी कि क्षमादान गवर्नर का दिया गया है। इसके अलावा आर्टिकल 213 में ऑर्डिनेंस दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which team won the title of 2024 women's premier league? तो आंसर होगा ऑप्शन ए आरसीबी यानी कि रॉयल चैलेंजर बैंगलोर। तो मेंस टीम तो जीत नहीं पा रही है, तो वुमेन यहाँ पे जीती है। तो वुमेंस प्रीमियर लीग का फर्स्ट टाइटल ही जीता है आरसीबी ने, ठीक है। तो 2024 वुमेंस प्रीमियर लीग चैंपियन रहा है royal Challengers Bangalore, first title है। रनर अप रहा था Delhi Capitals. Player of the series रही है दीप्ति शर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which political party got maximum electoral bonds? तो हाल ही में जो electoral bonds election commission of India के द्वारा पब्लिश किया गया था अपने वेबसाइट में, तो इसमें सबसे ज़्यादा किस पार्टी ने इलेक्टोरल बॉन्ड प्राप्त किया है? तो आंसर होगा ऑप्शन बी बीजेपी, ठीक है, भारतीय जनता पार्टी। यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल 11,450 करोड़ का टोटल वैल्यू हुआ था इलेक्ट्रोल बॉन्ड का 2017-18 से लेकर 2022-23 तक। इसमें सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोल बॉन्ड मिला है बीजेपी को 6,566 करोड़ का। सेकेंड नंबर पे आईएनसी यानी कि इंडियन नेशनल कांग्रेस, इनको 1,123 करोड़ का इलेक्ट्रोल बॉन्ड मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है when was the electoral bond scheme introduced? Answer होगा ऑप्शन बी 2018। तो रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्ट्रोल बॉन्ड स्कीम्स को अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया है क्योंकि ये right to information and freedom of speech and expression under article 19(1)(a) of the constitution को वायलेट करता है। इलेक्ट्रोल बॉन्ड स्कीम्स को 2018 में इंट्रोड्यूस किया गया था और पहली बार इसको बजट 2017 में अनाउंस की गई थी। And it allows anonymous funding to the political parties, यानी कि ये गुमनाम तरीके से पॉलिटिकल पार्टीज़ को फंडिंग करने का अनुमति देता है under electro electoral bond scheme. And electoral bonds को इशू किया जाता है by SBI. Next question है who won Pritzker architecture prize 2024? तो आंसर होगा ऑप्शन ए रिकेन यामामोतो। तो इनके विनर है रिकेन यामामोतो जो कि जापान से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which country is the largest importer of arms in in the world? तो आंसर होगा ऑप्शन बी इंडिया। इंडिया दुनिया का सबसे बड़ा आयातक है हथियारों का, ठीक है, हथियार इंपोर्ट करता है। तो according to Stockholm International Peace Research Institute यानी कि सिपरी, इसकी बात करें तो लार्जेस्ट आर्म इंपोर्टर रहे हैं 2019 से लेकर 2023 तक। ये लार्जेस्ट जो आर्म इंपोर्टर रहा है ये रहा हमारा देश इंडिया, ठीक है।
तो यहाँ पे देख सकते हैं इंडिया 9.8% आर्म को इंपोर्ट किया है, जो कि टॉप पर है। सेकेंड में सऊदी अरेबिया, थर्ड में है कतर एंड फोर्थ में है यूक्रेन। अगर बात करें सबसे ज़्यादा किसने एक्सपोर्ट करा है आर्म्स को, तो यूएसए 42%, उसके बाद रसिया एंड थर्ड में है फ्रांस। नेक्स्ट क्वेश्चन है recently which ministry launched Kirti programme? तो आंसर होगा option B ministry of sports. तो कीर्ति इसका फुल फॉर्म है Khelo India rising talent identification programme. इसको लॉन्च किया गया छत्तीसगढ़ में to promote sports among school children nation wide. ठीक है, तो पूरे देश में जो स्कूल चिल्ड्रेन हैं उसमें स्पोर्ट्स को प्रमोट करने के लिए इसको लॉन्च किया है कीर्ति प्रोग्राम को बाय मिनिस्ट्री ऑफ स्पोर्ट्स। इसको लॉन्च करा है अनुराग ठाकुर ने, जो कि स्पोर्ट्स मिनिस्टर है इंडिया के। नेक्स्ट क्वेश्चन है when is world wildlife day celebrated every year? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी थर्ड मार्च को। ठीक है, तो इसकी थीम थी 2024 में connecting people and planet, exploring digital innovation in wildlife conservation. Next question है who will be the India's flag bearer at the Paris Olympic 2024? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए शरत कमल, जो कि एक टेनिस प्लेयर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है India launch operation Indravati to evacuate Indian citizens from which of the following country? तो आंसर होगा ऑप्शन ए हाइती। तो रिसेंटली हाइती में गैंग के द्वारा, आर्म गेम के द्वारा कंट्रोल कर लिया गया, कर लिया गया था हैती में। ठीक है, तो इस डिस्टर्बेंस के कारण इंडिया ने ऑपरेशन इंद्रावती को लॉन्च किया गया था इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा हैती में to evacuate Indian citizens from Haiti. अब यहाँ पे देख सकते हैं ये एक कैरेबियन कंट्री है हैती, ये अटलांटिक ओशन है एंड इसकी कैपिटल है पोर्ट ऑ प्रिंस एंड इसके बगल का कंट्री है डोमिनिकन रिपब्लिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है when is Bihar Diwas celebrated? तो आंसर होगा ऑप्शन सी ट्वेंटी सेकेंड मार्च। तो Bihar twenty second March nineteen twelve, nineteen twelve को बिहार सेपरेट हुआ था फ्रॉम बंगाल प्रोविंस। ठीक है, एंड उड़ीसा से सेपरेट हुआ था 1936 में एंड लास्ट में झारखंड से सेपरेट हुआ था 15 नवंबर 2000 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है India's first Ayurvedic cafe opens in which of the following city? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए दिल्ली। क्वेश्चन है where has Indian army inducted first Apache 451 aviation squadron? तो आंसर होगा option A Jodhpur Rajasthan.
तो first Apache 451 aviation squadron to operate A H six four E Apache attack helicopter. तो इस हेलीकॉप्टर को ऑपरेट करने के लिए इंडिया का पहला अपाचे 451 एविएशन स्क्वाड्रन को जोधपुर में इंडियन आर्मी के द्वारा इंडक्ट किया गया है। अगर बात करें इंडिया एंड यूएसए के बीच 800 मिलियन डॉलर का डील हुआ है, जिसके जरिए इंडिया सिक्स अपाचे हेलीकॉप्टर को बाय करने वाले हैं और इस हेलीकॉप्टर को बनाया है बोइंग कंपनी ने, जो कि यूएसए का कंपनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when was the PM Shri scheme launched? तो आंसर होगा ऑप्शन डी 2022। तो रिसेंटली तमिलनाडु गवर्नमेंट ने एक एमओयू साइन करा है with central government. Central government के एजुकेशन मिनिस्ट्री के साथ एक एमओयू साइन करा है तमिलनाडु गवर्नमेंट ने to implement PM Shri scheme. ठीक है, तो पीएम, पीएम श्री का फुल फॉर्म होता है प्रधानमंत्री स्कूल फॉर राइजिंग इंडिया। इस स्कीम के अंदर total fourteen thousand five hundred schools को अपग्रेड किया जाएगा एंड इसके लिए टोटल बजट दिया गया है twenty seven thousand three hundred sixty crore. Next question है, which state renamed Ahmednagar as Ahilya Nagar? ठीक है, तो आंसर होगा ऑप्शन बी महाराष्ट्र। अगर बात करें अहल्याबाई होलकर की, तो ये एटीन्थ सेंचुरी मराठा क्वीन थी, इन्हीं के नाम पर अहमदनगर का नाम अहिल्या नगर रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state government has launched Ningal Nanma scheme? तो इस स्कीम को लॉन्च किया गया ऑप्शन सी तमिलनाडु गवर्नमेंट के द्वारा। तो निंगल नलमा स्कीम इसको लॉन्च करा है तमिलनाडु गवर्नमेंट के द्वारा to review implementation of welfare programmes. तो जो भी स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा स्कीम्स या फिर वेलफेयर प्रोग्राम्स को लॉन्च किया जाता है तो उसके इम्प्लीमेंटेशन के जो रिव्यू है उनको रिव्यू करने के लिए इस स्कीम को लॉन्च करा है तमिलनाडु गवर्नमेंट के द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, Bichom became the twenty seventh district of which of the following state? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी अरुणाचल प्रदेश। और इस, इस और इस स्टेट के जो बिचोम डिस्ट्रिक्ट है, नया डिस्ट्रिक्ट बना है, इसका इनाग्रेट, इनाग्रेशन किया गया था by Arunachal Pradesh chief minister Pema Khandu. और ये जो डिस्ट्रिक्ट नया बना है ये west and east Kameng, Kameng district से बना है। ठीक है, अब यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ईस्ट कामेंग है एंड यहाँ पे वेस्ट कामेंग, तो इन दोनों डिस्ट्रिक्ट के बीच में ये नया डिस्ट्रिक्ट बना है जो कि ट्वेंटी सेवन डिस्ट्रिक्ट बना है अरुणाचल प्रदेश का, और इसका नाम है बिचोम।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state government has launched widow remarriage incentive scheme? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी झारखंड। तो विधवा पुनर्विवाह प्रोत्साहन योजना इसको लॉन्च करा है झारखंड गवर्नमेंट के द्वारा। झारखंड के चीफ मिनिस्टर चंपी सोरेन, चंपई सोरेन के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। और इस स्कीम के अं-, अंतर्गत 2 लाख फाइनेंशियल असिस्टेंस दी जाएगी जो कि दोबारा शादी करेंगे, ठीक है। Which state introduce India's first AI generated school teacher robot? तो आंसर होगा ऑप्शन बी केरला। तो केरला ने इंडिया का पहला AI generated school teacher robot को डेवलप करा है और इसका नाम रखा है आइरिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, India's first dolphin research centre inaugurated in which of the following state? तो आंसर होगा ऑप्शन ए पटना, जो कि कैपिटल है बिहार स्टेट की। तो India's first national dolphin research centre NDRC इसका उद्घाटन करा है बिहार के चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार ने पटना में, और ये सिचुएटेड है on the bank of Ganga river. अगर बात करें गैंगेटिक डॉल्फिन्स की तो ये नेशनल एक्वेटिक एनिमल है। तो भारत का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर ये बना है पटना में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Chapchar Kut festival has been celebrated in which of the following state recently? तो आंसर होगा ऑप्शन डी मिजोरम, ठीक है। तो चपचार कुट फेस्टिवल ये एक स्प्रिंग फेस्टिवल है और इसको मिजो न्यू ईयर फेस्टिवल भी कहा जाता है। इसको सेलिब्रेट किया जाता है by Mizo people. Next question है, who launch India's first hydrogen fuel cell ferry? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए पीएम मोदी। तो इसको पीएम मोदी ने लॉन्च करा है under Harit Nauka initiative from Tamil Nadu. Next question है, exercise steadfast defender 2024 has been conducted by? तो आंसर होगा ऑप्शन ए नाटो अलायंस। तो स्टेडफास्ट डिफेंडर नाटो का लार्जेस्ट मिलिट्री एक्सरसाइज है, इसको रिसेंटली कंडक्ट किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Luis Montenegro became the prime minister of which of the following country? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी पुर्तगाल, ठीक है। तो पुर्तगाल आपको मैप पर यहाँ पे मिल जाएगा एंड इसकी कैपिटल है लिस, लिस्बन, यहाँ पे स्पेन है इसकी पड़ोसी देश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, central government allocated R S dash crore to make strong regional rural banks यानी कि आर आर बीज। तो आंसर होगा ऑप्शन ए 6,212 करोड़।
तो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा total six thousand two hundred and twelve crore दिया गया है ताकि जो रीजनल रूरल बैंक्स है उनको मजबूत किया जा सके। ठीक है, तो आर आर बी ये शेड्यूल, शेड्यूल कमर्शियल बैंक्स होते हैं फॉर रूरल एरियाज। इंडिया का पहला आर आर बी, इसका नाम है प्रथमा बैंक ऑफ मुरादाबाद, उत्तर प्रदेश में लोकेटेड है और ये इसकी स्थापना की गई थी 1975 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country did the first pig kidney transplant in human? तो मनुष्य में सुअर की किडनी का पहला ट्रांसप्लांट किस देश में किया गया है? तो आंसर होगा option A USA. Next question है, what is the name of the space telescope that discovered two ancient streams of star name Shiva and Shakti? तो आंसर होगा ऑप्शन बी गैया। क्वेश्चन है, when is the world meteorological day celebrated? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी ट्वेंटी थर्ड मार्च। इसकी थीम थी 2024 में at the front line of climate action. Next question है, AUKUS partnership to build nuclear powered S S N AUKUS submarines for which of the following country? तो आंसर होगा ऑप्शन बी ऑस्ट्रेलिया। तो ऑस्ट्रेलिया के लिए न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन बनाया जाएगा ऑकुस अलायंस के लिए, ऑकुस अलायंस के द्वारा। ठीक है, ऑकुस जो पार्टनरशिप है ये एक सिक्योरिटी पार्टनरशिप है जिसमें ऑस्ट्रेलिया, यूएसए एंड यूके शामिल है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been honoured with the Bhutan's order of the Druk Gyalpo award? ये अवार्ड भूटान की हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है एंड भूटान, भूटान के बाहर इस अवार्ड को प्राप्त करने वाले पहले व्यक्ति बने हैं पीएम मोदी। ठीक है, तो इस अवार्ड से सम्मानित किया गया रिसेंटली इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, India's first battery storage giga factory to start operating in which of the following state और यूनियन टेरिटरी? तो आंसर होगा option C Jammu and Kashmir. Next question है, when is world water day celebrated every year? तो इसका आंसर होगा option A twenty second March and इस बार इसकी थीम थी water for peace. Next question है, Sakhi app has been developed for which of the following mission? तो सखी ऐप को डेवलप किया गया है गगनयान मिशन के लिए। ठीक है, and this app will, this app will help Gaganyaan astronauts with technical assistant, health monitoring या फिर मिशन मैनेजमेंट। तो ये सारे चीज़ में गगनयान मिशन में जो अंतरिक्ष यात्री होंगे उनको मदद मिलेगा अंडर दिस सखी ऐप जिसको डेवलप किया गया है गगनयान मिशन के लिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, Vinay Kumar appointed as new Indian ambassador to which of the following country?
तो इसका आंसर होगा option A Russia. Next question है who has been awarded with the Sangeet Kalanidhi award 2024? तो इसका आंसर होगा option A T M Krishna. तो टी एम कृष्णा ये कार्नेटिक म्यूजिशियन है, इनको रिसेंटली संगीत कलानिधि अवार्ड 2024 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which country inks deal to purchase Indian made Dornier aircraft? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए गुयाना। तो गुयाना के द्वारा जो इंडियन मेड ड्रोनियर एयरक्राफ्ट है इसको खरीदा जाएगा। गुयाना आपको यहाँ पे मिल जाएगा, इसकी कैपिटल है जॉर्ज टाउन, ठीक है। Guyana will acquire two Dornier 228 aircraft जिसको बनाया है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने। यहाँ आप पिक्चर में देख सकते हैं, ये है Dornier 228 aircraft. Next question है India conducted joint military exercise exercise Tiger Triumph 2024 with which of the following country? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए यूएसए। और ये कहाँ पे इसको कंडक्ट किया गया था इस एक्सरसाइज को? तो ईस्ट कोस्ट ऑफ इंडिया में, ठीक है, ये इंडिया है एंड इसके ईस्ट कोस्ट में इसको कंडक्ट किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which institution launch know your candidate यानी कि के वाई सी ऐप? तो आंसर होगा ऑप्शन ए ई सी आई यानी कि election commission of India. Next question है which state inaugurated India's first indoor athletics aquatic centres? तो भारत का पहला इंडोर एथलेटिक्स एक्वेटिक सेंटर्स को लॉन्च करा है ओडिशा गवर्नमेंट के द्वारा और इसका इनाग्रेशन किया गया था by Odisha chief minister Naveen Patnaik. और ये कहाँ पे बनाया गया है? तो भुवनेश्वर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है who has been appointed as chairperson of the central board of secondary education यानी कि सी बी एस ई? तो इसका आंसर होगा option A Rahul Singh. Next question है India conducted exercise Lamitiye 2024 with which country? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी सेशल्स। तो लमितिये 2024 ये जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है between India and Seychelles. Next question है India's first integrated oil palm processing unit has been established in which of the following state? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी अरुणाचल प्रदेश। और इसको एस्टेब्लिश किया जाएगा by three F oil palm company. Next question है मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट यानी कि M C C is enforced by which of the following institution? तो आंसर होगा ऑप्शन बी ई सी आई यानी कि election commission of India.
तो आदा आदर्श आचार संहिता रिसेंटली जो लोकसभा इलेक्शन 2024 है इसके लिए लागू किया गया है by election commission of India. तो एमसीसी प्रोहिबिट, प्रोहिबिट्स जैसे कि campaigning at the place of worship. तो जो जब आदर्श आचार संहिता या फिर model code of conduct enforce किया जाता है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा, तो क्या-क्या uh, कर सकता है जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो क्या-क्या कर सकता है, क्या नहीं कर सकता है। तो ये जो प्लेसेस ऑफ वर्शिप है यहाँ पे कैंपेनिंग नहीं कर सकता है, पर्सनल अटैक्स नहीं कर सकता है, करप्ट प्रैक्टिसेस नहीं कर सकता है, या फिर जो प्राइवेट प्रॉपर्टी है उसका इस्तेमाल नहीं कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been awarded P V Narasimha Rao memorial award for philanthropy work? तो आंसर होगा option B Ratan Tata ji. Next question है, which state has topped in illegal trade in shark body parts? तो शार्क बॉडी पार्ट्स के इलीगल ट्रेड में किस स्टेट ने टॉप किया है? तो आंसर होगा option C Tamil Nadu. Next question है, where is the headquarter of Indian Navy in India? तो आंसर होगा ऑप्शन ए न्यू दिल्ली। तो इंडियन नेवी का खुद का हेडक्वार्टर बन चुका है, ये खूबसूरत सा हेडक्वार्टर है, न्यू दिल्ली में लोकेटेड है, ठीक है। तो Indian Navy got its own headquarter जिसका नाम रखा गया है नौसेना भवन। इसका उद्घाटन करा है डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, India and which country signed MOU on law and dispute resolution? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी सिंगापुर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Paul Alexander the man in the iron lung, अब यहाँ पे पिक्चर में देख सकते हैं, passed away recently, he was from which of the following country, ठीक है। तो आंसर होगा option A America. Next question है, Numaligarh refinery opens first overseas office in which of the following country? तो आंसर होगा ऑप्शन सी बांग्लादेश। तो नुमालीगढ़ रिफाइनरी ये लोकेटेड है आसाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently exercise Cutlass Express 2024 held in which of the following country? तो आंसर होगा ऑप्शन ए सेशल्स। तो सेशल में इस एक्सरसाइज को कंडक्ट किया गया है, ठीक है। तो सेशल्स आपको यहाँ पे मिल जाएगा मेडागास्कर के ऊपर इंडियन ओशन में, ठीक है। तो ये एक मल्टीनेशनल नेवल एक्सरसाइज था और इंडिया की तरफ से पार्टिसिपेट किया था आईएनएस तीर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently researchers discovered a new scorpion species with eight eyes and eight legs in which country? तो आंसर होगा option C Thailand.
एंड इसको डिस्कवर किया गया है काएंग क्राचन नेशनल पार्क थाईलैंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है where has India's first automobile in plant railway siding been launched? तो आंसर होगा ऑप्शन ए गुजरात। तो इसको बिल्ड किया गया है मारुति सुजुकी प्लांट हंसलपुर गुजरात में। इसका उद्घाटन करा है पीएम मोदी ने और इसकी कैपेसिटी है थ्री लाख कार्स पर ईयर इसको ट्रांसपोर्ट कर सकता है। ये जो रेलवे बनाया गया है रेलवे साइडिंग, ठीक है। और ये इंडिया की पहली automobile in plant railway siding है। नेक्स्ट क्वेश्चन है who has been appointed as chairman of National Commission for Schedule Caste? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी किशोर मकवाना। तो National Commission for Schedule Caste इसका फॉर्मेशन हुआ था 2004 में। ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, आर्टिकल 338 में आते हैं, ठीक है, under Ministry of Social Justice and Empowerment. And वहीं पे आर्टिकल 338 ए इसमें National Commission for Schedule Tribe यानी कि एसटी आते हैं। National Commission of Schedule Caste यानी कि एन सी एस सी, ठीक है, ये 338 में एन 338 ए में आते हैं N C S T. Next question है Asif Ali Zardari sworn in as fourteen president of which of the following country? तो आंसर होगा option A Pakistan. Next question है Operation Kamdhen Kamdhenu has been launched in which of the following state और UT to combat cattle smuggling? तो इसका आंसर होगा option B Jammu and Kashmir. Question है which country became the second largest mobile phone producer globally? तो आंसर होगा ऑप्शन सी इंडिया। वहीं पर अगर बात करें फर्स्ट कंट्री की तो यह है चाइना। नेक्स्ट क्वेश्चन है world's first large scale mechanised tropical seaweed farm has been launched in which of the following country? तो आंसर होगा ऑप्शन सी इंडोनेशिया। तो इसको लॉन्च किया गया है बाय सी सिक्स एनर्जी जो कि इंडिया की सीवीड प्रोड्यूसर्स हैं, और ये लोम्बोक इंडोनेशिया में ये जो दुनिया की पहली large scale mechanised tropical seaweed farming है इसको लॉन्च किया गया इंडोनेशिया में, ठीक है। सीवीड क्या होता है? ये एक मरीन आल्गी है जिसको bio fertilizers, bioplastics, renewable chemicals बनाने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which states Majuli mask got GI tag recently? तो आंसर होगा ऑप्शन सी असम। तो रिसेंटली असम के दो प्रोडक्ट को जीआई टैग मिला है, Majuli mask and Majuli manuscript painting को। माजुली ये दुनिया का लार्जेस्ट रिवर आइलैंड है जो बनाया गया है ब्रह्मपुत्र रिवर के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है North India's first government homeopathic college to be established in which of the following state और यूटी? तो इसका आंसर होगा option C Jammu and Kashmir.
तो लोकेशन की बात करें तो ये कथुआ जम्मू एंड कश्मीर में इसको इस्टेब्लिश किया जाएगा। टोटल कॉस्ट है इसकी 80 करोड़ और इसके अनाउंसमेंट की है जितेंद्र सिंह जितेंद्र सिंह ने, जो कि मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं साइंस एंड टेक्नोलॉजी के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has unveiled bronze statue of Ahom general Lachit Borphukan? तो आंसर होगा ऑप्शन बी पीएम मोदी। तो ये स्टेचू बनाया गया है जोरहट असम में। इसको डिज़ाइन करा है राम वांजी सुतार के द्वारा। इसके हाइट है 125 फीट। लचित बोरफुकन ये आर्मी कमांडर थे अहोम किंगडम के 1228 से लेकर 1826 तक अहोम किंगडम चला था, ठीक है। बैटल ऑफ सराय घाटी इसी से रिलेटेड है। आ, तो बैटल ऑफ सराय घाटी ये 1671 में लड़ा गया था between Mughal empire and Ahom kingdom, जिनको लीड किए थे Lachit Borphukan. Next question next question है, who became the new president of Paralympic Committee of India? तो आंसर होगा option B Devendra Jhajharia. Next question है, fifty fifth C I S F rising day two thousand twenty three observed on? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए टेंथ मार्च। तो सी I S F यानी कि सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स, इसका फॉर्मेशन हुआ था टेन मार्च 1969 को, under ministry of home affairs के आते हैं और इसका डायरेक्टर जनरल है नीना सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the author of a book title the conspiracy conspiracy, ठीक है। तो आंसर होगा ऑप्शन बी गोताबाय राजापक्ष। तो इनके ऑथर है गोताबाय राजापक्ष, जो कि फॉर्मर श्रीलंकन प्रेसिडेंट रह चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country won measles and rubella champion award? तो आंसर होगा ऑप्शन ए इंडिया। तो मीसल्स, जिसको हम रूबेला के नाम से भी जानते हैं, ये एक वायरल इन्फेक्शन है, सीरियस इन्फेक्शन है फॉर चिल्ड्रेन, ठीक है। और ये अवार्ड दिया गया है मिसल्स एंड रूबेला पार्टनरशिप के द्वारा यूएसए में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, India conducted exercise Sea Defenders 2024 with which of the following country? तो आंसर होगा ऑप्शन ए यूएसए। तो सी डिफेंडर ये एक मैरीटाइम सिक्योरिटी एक्सरसाइज है और इस बार ये हुआ था Port Blair Andaman and Nicobar island में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Namaste is a central sector scheme of which of the following ministry? तो आंसर होगा option B ministry of social justice and empowerment. तो 2023-24 से लेकर फाइनेंशियल ईयर 2025-26 तक के लिए 349 करोड़ बजट अलोकेट किया गया है by central government for this Namaste scheme, ठीक है। तो national action for mechanised sanit sanitation ecosystem यानी कि नमस्ते इसका फुल फॉर्म है।
नमस्ते का फुल फॉर्म है national action for mechanised sanitation ecosystem. ये आते हैं under ministry of social justice and empowerment के। और जो नमस्ते स्कीम है इसका एम है to achieve zero fatalities in sanitation works and जो भी सैनिटेशन वर्क है वो स्किल्ड वर्कर्स के द्वारा किया जाना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है where has tri service exercise Bharat Shakti been organised? तो आंसर होगा ऑप्शन ए जैसलमेर राजस्थान। इसको कंडक्ट किया गया था by Indian army, Indian navy and Indian air force, Jaisalmer Rajasthan में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है recently cabinet approved India AI mission with outlay of dash crore. तो आंसर होगा option A ten thousand three seventy two crore. तो India AI mission for the development of artificial intelligence in India और इसका एम है to create computing infrastructure in public private partnership mode, यानी कि पीपी, पीपीपी मोड में। ठीक है, टोटल बजट है पाँच साल के लिए ten thousand three seventy two crore. Next question है when is international women's day celebrated every year? तो आंसर होगा ऑप्शन सी एट्थ मार्च। इस बार इसकी थीम थी 2024 में invest in women accelerate progress. इसको सेलिब्रेट किया जाता है to raise awareness about gender equality and women empowerment. Next question है which city is set to receive India's first driverless metro train? तो किस सिटी को भारत का पहला ड्राइवरलेस मेट्रो ट्रेन मिलेगा? तो इसका आंसर होगा option B Bengaluru. Next question है who launch e Kisan Upaj Nidhi platform for farmers? तो ई किसान उपज निधि प्लेटफॉर्म फार्मर्स के लिए किसने लॉन्च किया है? तो आंसर होगा ऑप्शन बी पीयूष गोयल। ठीक है, और इसका एम है to prevent distress sale by farmers and this platform will help farmers to receive fair prices for their produce. तो उनको फेयर प्राइस मिले और इस ऐप, इस प्लेटफॉर्म के द्वारा फार्मर्स को मदद मिलेगा ताकि उसको जो प्रोड्यूसर, प्रोडक्ट्स का फेयर प्राइस है वो मिल सके। ठीक है, इसको लॉन्च किया है पीयूष गोयल ने, जो कि मिनिस्टर हैं consumer affairs, food and public distribution के। नेक्स्ट क्वेश्चन है which state to launch India's first government backed OTT platform? तो इसका आंसर होगा केरला। ठीक है, और इस ओटीटी प्लेटफॉर्म का नाम है सी स्पेस। नेक्स्ट क्वेश्चन है who won the first prize at the national youth parliament festival 2024? तो आंसर होगा option B Yatin Bhaskar Duggal. Next question है which country won 2023-24 UEFA women's national league title? तो इसका आंसर होगा option A Spain.
तो ये एक फुटबॉल कंपटीशन था, इसमें चैंपियन रहा है स्पेन, फर्स्ट टाइटल था इसका, एंड रनर अप रहा था फ्रांस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state government launch Indira Gandhi Pyari Behna Sukh Samman Nidhi Yojana? तो आंसर होगा option B, sorry D, Himachal Pradesh ने इसको लॉन्च किया है। इसको लॉन्च किया गया है हिमाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर सुखविंदर सुक्खू के द्वारा। इस स्कीम के अंडर 1500 पर मंथ हर एक वुमेन को दिया जाएगा जिनका उम्र 18 से लेकर 60 तक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Tamas Sulyok became the new prime minister of which of the following country? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी हंगरी। ठीक है, एंड हंगरी की कैपिटल है बुडापेस्ट, यहाँ आपको मैप पे मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has inaugurated India's first indigenous fast breeder reactor यानी कि एफ बी आर? तो आंसर होगा ऑप्शन बी पीएम मोदी। ठीक है, तो India's first indigenous fast breeder reactor और इसका उद्घाटन किया गया है कलपक्कम तमिलनाडु में। तो फास्ट ब्रीडर रिएक्टर क्या होता है? तो ये एक न्यूक्लियर रिएक्टर है जिसमें फास्ट न्यूट्रॉन का इस्तेमाल करके बहुत ज़्यादा न्यूक्लियर फ्यूल्स को जनरेट किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, which states Cuttack Rupa Tarkashi and Banglar muslin got GI tag? तो आंसर होगा option C Odisha. Next question है, who became the BSF first female sniper? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी सुमन कुमारी। तो सुमन कुमारी बीएसएफ की पहली महिला स्नाइपर बनी है। ठीक है, और सुमन कुमारी ये कहाँ से हैं? तो हिमाचल प्रदेश से। Became the first female sniper of BSF यानी कि border security force. Next question है, which country launch Pars one satellite recently? तो आंसर होगा ऑप्शन ए ईरान। ईरान ने इस सैटेलाइट को लॉन्च करा है जिसका नाम है पार्स वन। पार्स वन ये एक remote sensing and imaging satellite है जिसको लॉन्च करा है रसिया के द्वारा। ठीक है, रसिया, रसिया से इसको लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who won the title of 2023 24 pro kabaddi league? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी पुनेरी पल्टन। इसके होस्ट कंट्री थे इंडिया। चैंपियन रहा है Puneri Paltan and runner up रहा था हरियाणा स्टीलर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently Neolithic child burial site unearthed in which of the following state? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी तमिलनाडु। तो तमिलनाडु में एक नियोलिथिक चाइल्ड ब्यूरियल साइट को खोजा गया है।
इसको डिस्कवर किया गया है by University of Madras researchers के द्वारा। कहाँ पे इसकी लोकेशन है? तो चेंगलपट्टू तमिलनाडु में। तो नियोलिथिक पीरियड, ये इसको हम न्यू स्टोन एज के नाम से भी जानते हैं, नियोलिथिक पीरियड को। इसका टाइम पीरियड होता है टेन थाउजेंड से लेकर four thousand five hundred B C E. India में इंपॉर्टेंट नियोलिथिक साइट्स कौन कौन से हैं? तो बुजुर्होम, कश्मीर, चिरंद, बिहार, इडक्कल कैप्स, केरला। तो ये सारे नियोलिथिक साइट्स हैं, इसको आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been honoured with the Maharashtra Bhushan award 2024? तो इसका आंसर होगा option C, doctor Pradeep Mahajan. Maharashtra Bhushan award ये हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है महाराष्ट्र गवर्नमेंट का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state government has launched Indiramma housing scheme? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, तेलंगाना। तो इसको लॉन्च किया गया है तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर रेवनाथ रेड्डी के द्वारा। एंड इस स्कीम के under land and five lakhs house construction के लिए प्रोवाइड किया जाएगा तमिलनाडु तेलंगाना गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who recently inaugurated the A S T D S tug named Ocean Grace? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, सर्बानंद सोनोवाल। तो ओशन ग्रेस ये first make in India A S T D S tug है, यानी कि सीप्स हैं, है ना, ये एक तरह का सीप होता है और इसका नाम रखा गया है ओशन ग्रेस। इसको डेवलप करा है कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड ने। इसका उद्घाटन करा है सर्बानंद सोनोवाल ने, जो कि मिनिस्टर्स हैं पोर्ट्स, शिपिंग एंड वाटरवेज के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has launched umbrella organisation N U C F D C for urban cooperative banks? तो आंसर होगा ऑप्शन बी, अमित शाह। तो national urban cooperative finance development corporation limited यानी कि N U C F D C, ठीक है। तो ये एक अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन है जिसको लॉन्च करा है अमित शाह ने, जो कि होम एंड कोऑपरेशन मिनिस्टर्स हैं। और इस अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन का एम है to modernise urban cooperative banks. Next question है, recently India conducted exercise Samudra Lakshman with which of the following country? तो आंसर होगा ऑप्शन सी, मलेशिया। तो समुद्र लक्ष्मण ये बायलेटरल मैरीटाइम एक्सरसाइज था बिटवीन इंडिया एंड मलेशिया और ये हुआ था कहाँ पे? विशाखापट्टनम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been appointed as head of parliament security? जो पार्लियामेंट के सिक्योरिटी है उनके हेड चुने गए हैं option A Anurag Agarwal.
Next question है, recently financial intelligence unit imposed dash crore fine on Paytm payment bank. तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए 5.49 करोड़। तो पेटीएम पेमेंट बैंक को रिसेंटली फोर, uh, 5.49 करोड़ का फाइन लगा है। क्यों लगा है? For the violation of the prevention of money, uh, money laundering act यानी कि पी एम एल ए। और ये फाइन किया गया था by finance ministry's financial intelligence unit. तो अगर बात करें पेटीएम पेमेंट बैंक इसके ऑनर की तो ये हैं विजय शेखर शर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who authored a book titled swallowing the sun. तो इसका आंसर होगा option C Lakshmi Murdeshwar. Next question है, J S I named a newly discovered head shield sea slug after. मतलब किनके नाम पर, अ, जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने newly discovered head shield sea slug का नाम रखा है? तो आंसर होगा ऑप्शन बी द्रौपदी मुर्मू, जो कि हमारे प्रेजेंट टाइम प्रेसिडेंट हैं, ठीक है। तो इस स्लग का नाम रखा गया है मिलोनो, अ, मेलानोक्लामिस द्रौपदी। इसको डिस्कवर्ड करा है जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने from Odisha and West Bengal coast. Next question है, recently Tawai festival has been celebrated in which of the following state और यूटी? तो आंसर होगा option C Jammu and Kashmir. Recently who has been appointed as the new director general of national security guard? इसका आंसर होगा ऑप्शन बी दलजीत सिंह चौधरी। तो नेशनल सिक्योरिटी गार्ड यानी कि एनएसजी, इनको ब्लैक कैट्स के नाम से भी जाना जाता है। तो काउंटर टेररिज्म के लिए इसको बनाया गया था एनएसजी को, और ये आते हैं under the ministry of home affairs. Formation होता है इसका 16 अक्टूबर 1984 को एंड हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who inaugurated Swami Narayan institute of medical science and research in Gujarat? तो आंसर होगा option A P M, sorry B Amit Shah, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which ministry launch Swayam plus platform? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी एजुकेशन मिनिस्ट्री ने इसको लॉन्च करा है स्वयं प्लस प्लेटफॉर्म, ठीक है। स्वयं प्लेटफॉर्म, आ, इसको लॉन्च करा है धर्मेंद्र प्रधान ने, जो कि एजुकेशन मिनिस्टर है, और इसका एम है to provide industry, uh, relevant course to learners. तो जो भी इंडस्ट्री से रिलेटेड कोर्सेज हैं वो लर्नर्स को प्रोवाइड किया जाएगा under Swayam plus platform. Next question है, who released a book title basic structure and republic? तो इसका आंसर होगा option C P S Sreedharan Pillai.
और ये गवर्नर है प्रेजेंट टाइम गोवा के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has received prestigious Romain Rolland book prize 2024? Answer होगा ऑप्शन बी पंकज कुमार चटर्जी। और इनको ये अवार्ड उनके ट्रांसलेशन के लिए दिया गया है। ट्रांसलेशन के लिए दिया गया कौन सा बुक? तो जीन डेनियल्स का बुक है ली डेवियन डी स्टालिन, और ये ट्रांसलेशन बंगाली में करा था, ठीक है, और बंगाली का टाइटल था स्टालिनर, अ, दीवान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which company launched Vantara a national initiative for animal welfare? तो आंसर होगा ऑप्शन ए रिलायंस। तो अनंत अंबानी के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था। वंतारा यानी कि स्टार ऑफ द फॉरेस्ट, इसको लॉन्च करा है रिलायंस इंडस्ट्रीज फाउंडेशन ने और इसका फाउंडर है अनंत अंबानी। लोकेशन है जामतारा गुजरात एंड इसको लॉन्च किया गया for the rescue, treatment, care and, uh, rehabilitation of animals. Next question है, who has fastest century, who has the fastest century in T twenty international history? तो इसका आंसर होगा option B Jane Nicole Loftie Eaton, ठीक है। कहाँ से है ये? तो नामीबिया से। अ, 33 बॉल्स में ये सेंचुरी मारा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, India to have own space station by, तो कब तक इंडिया के पास अपना खुद का स्पेस स्टेशन होगा? तो इसका टारगेट रखा गया है ऑप्शन बी 2035 तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which is the most liveable cities in India 2024? तो आंसर होगा ऑप्शन बी बैंगलोर, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं। तो according to ease of living index of ministry of housing and urban affairs, तो इसमें जो मोस्ट लिवेबल सिटीज़ हैं इंडिया में वो है बेंगलोर फर्स्ट में, सेकंड में है पुणे, थर्ड में अहमदाबाद एंड फोर्थ में चेन्नई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been awarded with the prestigious G D Birla award 2023 for scientific research? तो आंसर होगा option A Aditi Sen De. Next question है, where has Adani group recently launch South Asia's largest ammunition and missiles complex? इसका आंसर होगा ऑप्शन ए कानपुर, ठीक है। एंड इसके बाद हम कुछ वन लाइनर्स क्वेश्चंस को देखने वाले हैं। तो शुरू करते हैं अपॉइंटमेंट से। तो ब्रजेश मेहरोत्रा, इनको recently new chief secretary Bihar के बनाए गए हैं। जस्टिस सत्येंद्र कुमार सिंह ये न्यू लोकायुक्त बने हैं मध्य प्रदेश के। संजय मुखर्जी वेस्ट बंगाल के न्यू डीजीपी बने हैं और इनको अपॉइंट किया गया था by election commission of India.
Vaughan Gething became the first black leader of European country. Next है किरण रिजिजू, ये एडिशनल चार्ज लिए हैं minister of food processing industries के। एम बी राव, इनको न्यू चेयरमैन बनाया गया है इंडिया बैंक एसोसिएशन के। नीरज चोपड़ा ये एवरीडे के न्यू ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। नेक्स्ट है अवार्ड से रिलेटेड, तो आचार्य लोकेश मुनि, इनको ऑनर किया गया है as a as global Jain peace ambassador. Prestigious Erasmus prize 2024 इनके विनर हैं Indian writer Amitav Ghosh. Prestigious Diana memorial award India से विनर रहा है उदय भाटिया एंड मानसी गुप्ता। रक्षा मंत्री trophy for best A F M S यानी कि arm forces medical services hospitals 2022, तो इसमें फर्स्ट प्राइज़ जीता है command hospital southern command Pune, ठीक है। नेक्स्ट है इकोनॉमिक्स एंड बैंक से रिलेटेड, तो वायाकम 18 ये रिलायंस का कंपनी है और स्टार इंडिया ये डिज्नी का है। हाल ही में दोनों को मर्ज कर दिया गया है। According to SBI report India का जीडीपी ग्रोथ रेट होगा फाइनेंशियल ईयर 2024 में 8%, याद रखेंगे। फिनकेयर स्मॉल फाइनेंस बैंक ये मर्ज हुआ है AU small finance bank के साथ और इसकी अप्रूवल दी है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एंड एडीबी यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक ने 23 मिलियन डॉलर का लोन एग्रीमेंट साइन किया है to make strong fintech ecosystem in India. Next है डेज एंड थीम से रिलेटेड, तो zero discrimination day first March को मनाया जाता है और इसकी थीम थी to protect everyone's health, protect everyone's right. World consumer rights day पंद्रह मार्च को मनाया जाता है। National vaccination day sixteen March को। World civilian civil defence day first March को। Zero discrimination day first March को। इसकी थीम थी to protect everyone's health, protect everyone's right. अच्छा, ये रिपीट हो गया, ठीक है। National safety day fourth March को, थीम थी इस बार safety for a sustainable future. World obesity यानी कि मोटापा डे चार मार्च को मनाया जाता है। एंड इसके बाद हम वैसे इंसान को देखेंगे जो अभी हाल ही में इनका मृत्यु हो चुका है, ठीक है, पास्ट अवे रिसेंटली। तो शफीकुर रहमान बराक बार्क, ठीक है, ये इंडिया के ओल्डेस्ट एमपी थे एंड समाजवादी पार्टी के लीडर थे, ठीक है। अजीज़ कुरैशी ये फॉर्मर यूपी के गवर्नर रह चुके हैं। अरुण शर्मा ये इंडियन आर्कियोलॉजिस्ट थे, हाल ही में इनका निधन हो गया है। इनको पद्मश्री से सम्मानित किया गया था 2017 में। कपिल देव प्रसाद बिहार से थे और ये एक आर्टिसन थे, इनको अवार्ड मिला था पद्मश्री 2023 में।
नेक्स्ट है स्पोर्ट्स रिलेटेड, तो ICC player of the month of February 2024, तो फरवरी के लिए ICC player of the month बना है मेंस कैटेगरी में यशस्वी जायसवाल इंडिया से एंड वुमेंस कैटेगरी में सदरलैंड ऑस्ट्रेलिया से, ठीक है। सऊदी अरेबियन ग्रैंड प्रिक्स ये जीता है मैक्स वर्स्टपन ने, वहीं पे ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड प्रिक्स को जीता है कार्लोस सेंज ने। कुछ मिक्स क्वेश्चंस को देख लेते हैं। तो सिक्किम का फर्स्ट रेलवे स्टेशन जिसका नाम है रेंगपो रेलवे स्टेशन, इसका उद्घाटन करा है पीएम मोदी ने। भारत टेक्स 2024 ये one of the largest textile event है, इसका उद्घाटन पीएम मोदी ने करा था न्यू दिल्ली में। 20 फीट महाराणा प्रताप स्टैच्यू, इनका उद्घाटन हैदराबाद में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आईएनएस यानी कि इंडियन नेवल शिप जटायु, इनको कमीशन किया गया by Indian navy on Minicoy island जो कि लक्षद्वीप में लोकेटेड हैं। दिल्ली एयरपोर्ट ये बेस्ट एयरपोर्ट टाइटल जीता है एशिया पैसिफिक में, ठीक है। अग्रे एंड अक्षय ये दो नए वारशिप हैं जिसको बनाया गया है under anti submarine warfare shallow water craft यानी कि S W C project. Maharashtra Gaurav award ये दिया गया है डॉक्टर उमा रेले को। यहाँ हम लास्ट तक आ चुके हैं एंड ये क्वेश्चन आपके लिए है, ठीक है। तो what is the rank of India in world happiness report 2024 और इस रिपोर्ट को किसके द्वारा रिलीज़ किया जाता है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट में ज़रूर दीजिएगा एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।